रोग एडिशन का एक लेटिस्ट वो भी एस्टेवल अपडेट आचुका है नोट 4 डिवाइस के लिए और इसे फिलाल मैं मौर्निंग से यूज कर रहा हूँ तो आज की इस वीडियो में इस से रेलेटेट पूरा A to Z complete information मिल जाएगा और आप ये डिसाइड कर पाऊए इसे यूज करना है या नहीं यहाँ पे आप डेक्स लोग का जो लोगो है यह यहाँ पे चेंज देखनी को मिलता है और यह जो अपडेट है 12.5.3 का एक एस्टेवल अपडेट है जो कि नोट 4 के लिए देखनी को मिलता है और अस्पेक्स के बाद करें तो यहाँ पे आपको देखनी को मिल जाएगा Android 10 जिसके बज़े से कुछ लोग काफ़ ज़्यदा हैपी होने वाले है और कुछ लोग सैड होने वाले है तो आप सैड वाले में से हो या हैपी वाले में से आप कमेंट करके जरूर बताना क्योंकि यहाँ पे Android 10 होने के वज़े से आपको परफोर्मेंस काफ़ी ज़्यदा बेटर टेखनी को मिलेगा स्मूदनेस खाफी अच्छा मिलेगा लेकिन वहीं पे वीडियो कॉल का बग आपको देखनी को मिलेगा क्योंकि Android 10 पे यह फिक्स ही नहीं हुआ था तो यहाँ पे कॉंप्रमाइज करना पड़ेगा लेकिन जो सिक्यूर्टी पैस है वह सिविन मंद का मिलता है यानि बिल्कुली लेटिस्ट मिल जाता है तो यह आपको एक एडवांटेज देखनी को मिल जाएगा यहाँ पे जेट लोस का 3.180 उच किया गया है तो आप अपने मर्जिकन साथ जो चाहो चेंज कर सकते हो प्रफोरेंस को इंप्रूब करने के लिए और मैनेज वगेरा करने के लिए बैक आते हैं तो यहाँ पे आप देखोए इनके जो आइकन है यह चेंज हो चुका है जो कि पहले में ठाट डिफरेंट टेखनी को मिलता था साथ से साथ होम पे जितने भी अप्लिकेशन के आइकन पैक है वो बदल दिये गए हैं जो कि देखने में काफी जड़ा सही लगत तो कुछ इसूस था इसलिए मैंनेज करो ऐसा नहीं कि मैं भूल गया हूं भूला नहीं हूं बस लाइफ है ना भाई हमेसा उपर नीचे होती रहती है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपको मिलता है वाल पेपर एंड परसनल लाई जेसन जहां पर आपको देखनी को मिल जा है यहां पर लाइबरेरी में आल लाइन वाल पेपर मिल जाएंगे जो कर आप पसंद आएंगे और लागो तरहल पर लाइप और के तरह साथ आहीं नहीं को मिल जाते हैं जो कि मेरे वाल मिल गेशन आपको इंदर seeksन करता है तो नहीं दिया गया बाकी अदर है बाग्ण के द verdison वाला ही देखनी को मिलेगा स्पेवल है ति कोई भी आपको अगे जो हर एक रों मिल देखनी को मिलता है यहां पर साउंट के अंतर ज़्यादा कुछ आपको नया देखनी को नहीं मिलेगा control center में भी ज़्यादा कुछ नया नहीं है home की settings में system निप बार यहाँ पे दिया गया है बट यह काम नहीं करेगा क्योंकि यह Android 10 है और Android 10 के अंदर हमें है जो additional के अंदर देखनी को मिलता था ना कि home setting के अंदर तो हाँ पे option है बट काम नहीं करता है क्योंकि यह Android 10 पे run कर रहा है यहाँ पे आपको Google Assistant मिल जाता है जो कि काम करता है corner से swipe up करने के उपर बाके दर options मिल जाएंगे सभी language का आपको support मिल जाएगा तो जो भी language आपको यहाँ पे use करना है उनके comparison में इसका बैटी है काप आपको अच्छा देखनी को मिलने वाला है यहाँ पे बैटी से थोड़ा वुद आप उमीड लगा सकते हो उतना ज़्यादा नहीं जितना के custom पे मिलता है लेकिन हाँ थोड़ा वुद उमीड कर सकते हो यहाँ पे आपको security app एस्टेवल होने के बावजूद भी latest up to date मिलता है तो सारे advance वाले features आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जिसका benefit आप ले पाओगे face unlocking, camera, fingerprint वागेड आपको working देखनी को मिल जाएगा यहाँ पे अगर मैं unlock करूँ तो आप देखते हैं unlocking काम कर रहा है, कोई दिकत नहीं आता है तो इनमें आपको कोई issue देखनी को नहीं मिलेगा बाकि यहाँ पे home setting में वही सारे normal से common से option आपको देखनी को मिल जाएंगे जो कि आप use कर पाओगे बट जैसी home screen का search bar अगर आप enable करते हो तो यहाँ पे आप देखोगे सारे apps के जो name है वो एक दूसरे के अंदर overlap जा चुके यानि अपने move चेहरे को छिपा लिया है क्योंकि एक छोटी सी कमी है यह खुद से arrange नहीं कर पाता तो आपको यहाँ पे home के जो layout है उसे manage करना पड़ेगा आइकन को small करना पड़ेगा तब ही जाकि यह test आपको नजर आएंगे तो यहाँ पे देख पारे हो तकर आपको search bar enable करना है तो आइकन pack को छोटा करना पड़ेगा तब ही आपको यह देखनी को मिलेगा अच्छे तरीके से working तो यह भी चीज़े यहाँ से आप control कर सकते हो तो यह सब कुछ आपको setting के अंदर कस्टमाइशन देखनी को मिलता है रही बाट touch response तो वह मुझे काफी सही लगा है उतना जादा slow नहीं है तो उतना जादा fast भी नहीं है बट overall usable काफी अच्छा-कासा को देखनी को मिल जाता है तो touch response में मुझे कोई भी सिकायद देखनी को नहीं मिला यहाँ पे FM का एक issue है अगर आप FM users हो तो आपको यह buggy देखनी को मिलेगा क्योंकि FM काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे यह आपको थासा compromise करना पर सकता है बाकिया दर चीजे आपको working देखनी को मिलेगा कास screen भी यहाँ पे आपको working मिलता है gaming की बात करें तो gaming अच्छा-कासा मिल जाता है बट आप heavy gamers हो तो उतना better performance आपको नहीं मिलेगा यह पहले से rotate रहता है तो आपको यहाँ पे बाकिया दर चीजों को fix करना पड़ेगा ज जो कि हमारा MIY13 का है जिसके उपर मैंने पहले वीडियो दिया था तो यहाँ पर यह भी अच्छे से काम कर रहा है कोई दिकत नहीं आएगा तो आप इसका भी benefit यहाँ पर ले पाओगे रही बात RAM management मुझे काफी अच्छा लगा है आप देशतों maximum tab मैंने open कर रखा है देख कई सरे tab open है और यहाँ पे जो free memory देखनी को मिल रहे ना वह 1.8 है और 1.9 तक भी चला जाता है तो RAM management काफी अच्छा है Android 10 होने के बज़े से smoothness काफी अच्छा है और वहीं पर performance के अंदर थोड़ा सा compromise आपको करना पड़ जाएगा लेकिन don't worry यह 3.18 के उपर है ताप अपने हाथ में घर की खेती जैसा है डालो और चेंज करो क्योंकि यह तो काफी एजी है और यहाँ पर आप देखो कि 85 का result आया है जो कि overall normal से थोड़ा सा better है बट जैसा कि मैंने कहा चेंज कर सकते हो तो टेंशन लेने के जरूरत आपको यहाँ पर नहीं पढ़ने वाले और यहाँ यहाँ आपको latest वाला ही मिलता है जिसका red color है हमेशा red ही देखनी को मिलता है बट आप developer के setting में जा कि इसे change कर सकते हो और यहाँ पर आपका restart का button है यह हर बार कितर रोग एडिशन का जो अपना खुद का है black type का वही आपको देखनी को मिलेगा जो कि आप यहाँ पर use कर सकते बटन लाइट आपको working देखनी को नहीं मिलता बट इसका जो haptic button है जो feedback वह काम कर रहा है तो यहाँ पर अच्छा सा feel आपको देखनी को मिलेगा सिवाए lightning के और एक और चीज मैंने यहाँ नोटिस किया है कि आप देखो कि इसके और इसके बीच का जो gapping है यह कुछ जादा है आप अपने home screen के साइज को थोआ बड़ा या छोटा कर लोगे फिर वहाँ पर gapping है जो थोआ जादा ही मुझे देखनी को मिला है तो यह I think manage होना चाहिए था जो कि देखने में थोआ अच्छा नहीं लगता बट यहाँ पर gapping आपको देखनी को मिल जाएगा तो यह थोआ आप इससे चाहो तो ignore कर सकते हो रही बात flashing तो भाई similar ही है जैसा कि बागे दर रोम flash करते हो उसी तरीके से और यह रोम मुझे काफी हतक सही लगा है तकर आप MIY lovers तो आपको performance चाहिए और आप अपने मर्जर के नसार उसके अंदर changing करना चाहते हो तो यह रोम आपके लिए क क्या है राए आप comment करके जरूर बताना और यह android 10 है तो आप left and right भी switch नहीं कर पाऊगे दोनों को अलग-अलग draw करना पड़ेगा क्योंकि android 10 को जैसे यह यहां पे lock लग जाता है यानि features यहां पे enable नहीं हुआ है so bye bye